राधे राधे एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपका सावन की पूजा आपकी बहुत बढ़िया चल रही होगी। सावन का महीना भी बहुत अच्छा चल रहा होगा और इस बार बारिश जो है ना वो बहुत ज़ोरों से हो रही है। हमारे यहाँ पे भी बहुत ज़ोरों से बारिश चल रही है आजकल। तो चलिए आज आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ कि सावन के महीने में आप डेली किस तरह से पूजा कर सकते हैं और ख़ासकर इस वीडियो में मैं अपना रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं काफ़ी सालों से ये मेरा नियम रहा है कि सावन के महीने में मैं डेली इसी तरह से पूजा करती हूँ। तो सुबह उठकर सबसे पहले स्नान कर लेती हूँ, जल्दी स्नान कर ले क्योंकि सावन के महीने में जल्दी नहाने का भी महत्व रहता है। तो देखिए मैंने जल्दी स्नान करके अपने ठाकुर जी की पूजा करने के बाद फिर मैं अपने भोलेनाथ भगवान की पूजा करती हूँ। तो डेली इसी तरह से छोटे से शिवलिंग बना लेती हूँ। छोटे से शिवलिंग बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और मिट्टी तो हमेशा मेरे सावन के महीने में गला कर ही रखती हूँ मैं, तो कोई दिक्कत नहीं होती, मिट्टी गलाने की भी कोई ज़्यादा टेंशन नहीं होती। और मूर्ति जो है ना बहुत छोटी मूर्ति बनाती हूँ। जब आप छोटी मूर्ति बनाते हैं ना तो वो एक तो बहुत जल्दी बन जाती है और दूसरी बात ये होती है कि आपकी मिट्टी जो है ना वो कम लगती है। तो इस तरह से देखिए बेलपत्र के ऊपर मैंने भगवान शिव को विराजमान कर दिया है और पार्थिव शिव की पूजा का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। अगर आप पार्थिव शिव की अगर सावन के महीने में डेली पूजा करते हो तो आपको मन चाही मुराद आपकी जो होती है ना वो पूरी हो जाती है और मन बहुत शांत रहता है आपका। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये है। सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पर शुद्ध जल से स्नान करा दिया है। शुद्ध जल में हो सके तो थोड़ा सा आप गंगा जल ज़रूर मिला दें। इसके बाद देखिए मैं डेली यहाँ पर कच्चे दूध से स्नान कराती हूँ क्योंकि कच्चे दूध से स्नान कराने से हमें सुख संपत्ति मिलती है और हमारा जीवन जो है ना बहुत खुशहाल रहता है। तो मैंने यहाँ पर कच्चे दूध से स्नान कराने के बाद गंगा जल से स्नान करा दिया है। इसके बाद देखिए थोड़ा सा चंदन लगा दूँगी, चावल चढ़ा दूँगी और जो मिट्टी की मूर्ति होती है ना उन्हें बार बार टच नहीं किया जाता, इस चीज़ का थोड़ा सा आप ध्यान रखें। इसके बाद देखिए बस यहाँ पर फूल चढ़ा दूँगी। तो जो भी फूल डेली में मेरे पास उपलब्ध होते हैं बस वही चढ़ा देती हूँ। कभी कभार तो मिल जाते हैं और कभी कभार नहीं भी मिलते। आजकल बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है तो डेली फूल हमें नहीं मिल पाते, लेकिन जब आ जाते हैं चढ़ा देती हूँ, नहीं आते तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से आप भी अपनी पूजा में ना एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए बेलपत्र मैं सावन के महीने में डेली चढ़ाती हूँ। बेलपत्र को आप किस तरह से अच्छे से रख सकते हैं इस पर एक प्रॉपर वीडियो बनाऊँगी मैं आप लोगों के लिए। तो देखिए डेली इस तरह से पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस जितने मेरे पास उपलब्ध होते हैं उस हिसाब से देखिए बेलपत्र मैं चढ़ा देती हूँ। बेलपत्र में आप चंदन ज़रूर लगाएं, इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखें।
बेलपत्र चढ़ाने के बाद तो देखिए को जो भी घर में फल उपलब्ध होता है वो चढ़ा देती हूँ। हाँ देखिए मेरे घर पर बेलपत्र है तो मैंने यहाँ पर बेलपत्र चढ़ा दिया। और हाँ एक विशेष चीज़ आपको यहाँ पर मैं बता दूँ, बेलपत्र चढ़ा रही हूँ तो सावन के महीने में बेलपत्र का जूस नहीं पिया जाता, तो इस चीज़ का ध्यान रखें आप। मुझे याद आ गई है तो मैंने यहाँ पर आप लोगों के साथ शेयर कर दी है। बेलपत्र का जूस नहीं पिया जाता सावन के महीने में, चढ़ाए जाते हैं बेलपत्र शिव जी के ऊपर, इसीलिए। इसके बाद देखिए मेरे घर में नर्मदेश्वर विराजमान है तो उनके ऊपर भी मैं बेलपत्र चढ़ा देती हूँ। तो इस तरह से बेलपत्र चढ़ाने का वही नियम रहता है, चंदन लगा दीजिए और उल्टा कर कर मतलब करके हमेशा बेलपत्र चढ़ाया जाता है। अब संख्या जितना आपके पास हो उतने ही चढ़ा दीजिए। सावन के महीने में जितने ज़्यादा बेलपत्र चढ़ाएंगे उतनी ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में खुशहाली आएगी। बस अगर जीवन में खुशहाली है तो फिर किस चीज़ों किसी भी चीज़ की हमें कोई आवश्यकता नहीं है। तो देखिए हमारे ठाकुर जी भी बहुत प्यारे और बहुत सुंदर लग रहे हैं। इसके बाद देखिए मैं करती हूँ आरती। तो यहाँ पर मैं कपूर से आरती कर लेती हूँ, कभी घी के दीपक से आरती कर लेती हूँ, तो जैसा उपलब्ध होता है, जैसा मन होता है कुल मिलाकर वैसा कर लेती हूँ। और हाँ, पूजा करते समय हमेशा आसन पर आप ज़रूर बैठें। अगर आप इस तरह से पालथी मार के अगर इस तरह से आसन पर नहीं बैठ सकते तो आप स्टूल पर भी बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। वैसे जो नियम जो है ना वो आसन पर बैठने का ही रहता है। तो इसके बाद मैं भोलेनाथ भगवान की आरती कर लेती हूँ और सावन के पूरे महीने में इसी तरह से मैं रोज़ पूजा करती हूँ। ये जो मेरा नियम है बहुत सालों से है, समथिंग ये नियम मेरा आठ दस सालों से तो मैं इसी तरह से पूजा कर रही हूँ। आगे का देखिए मुझे ध्यान नहीं है, जितने सालों का मुझे ध्यान था मैंने आपको बता दिया। इसके बाद देखिए इस तरह से जल का अर्घ दे देती हूँ और सिंपल सादा पूजा करती हूँ, बहुत ज़्यादा विधि विधान नहीं करती। डेली में देखिए इसी तरह की सिंपल सादा पूजा हो पाती है हम गृहस्थ जीवनों में। तो अगर सोमवार का दिन होता है तो थोड़ी सी बड़ी पूजा रहती है, लेकिन डेली मैं इसी तरह से पूजा करती हूँ। बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे तो देखिए यही मेरी पूजा की विधि है। और वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें। इसके बाद देखिए पूजा करने के बाद किया जाता है पार्थिव शिव जी का विसर्जन, क्योंकि जो मिट्टी के शिवलिंग होते हैं उनका विसर्जन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। बहुत सारे लोगों ने मुझसे इस बात के बारे में पूछा भी था कि शिवलिंग का बाद में क्या करें, बेलपत्रों का बाद में हम क्या करें। तो बेलपत्र अगर आपके पास कम है, आपके पास इतने बेलपत्र उपलब्ध नहीं हो पाते, तो आप ये चढ़े हुए बेलपत्र भी दूसरे दिन चढ़ा सकते हैं। वो किस तरह से चढ़ाए जाते हैं ये मैं कभी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ ज़रूर कोशिश करूँगी अच्छे से आपको समझाने की। इसके बाद देखिए विसर्जन के लिए आप चाहें तो हाल की हाल विसर्जन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मिट्टी के जो शिवलिंग होते हैं, जो पार्थिव शिवलिंग होते हैं, उनका हाल की हाल ही विसर्जन किया जाता है। आप चाहें तो एक घंटे बाद भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जितना जल्दी हो सके इनका विसर्जन कर देना चाहिए, क्योंकि मिट्टी की मूर्ति है, बहुत जल्दी गलने का इनका डर रहता है। तो सबसे पहले जो बेलपत्र वगैरह मैंने चढ़ाए थे मैं यहाँ पर सिरने के लिए रख देती हूँ। और अगर आपके पास बेलपत्र नहीं है तो आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं, फूल को दोबारा यूज़ नहीं किया जाता। देखिए एक बर्तन में मैंने जल रख लिया है, जल में कर दूँगी मैं पार्थिव शिवलिंग का विसर्जन। तो डेली की मेरी यही विधि रहती है, बहुत जल्दी हो जाती है पूजा, कोई बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता। तो देखिए छोटे से मेरे शिवलिंग हैं और थोड़ा सा पानी ले लेती हूँ और देखिए बहुत जल्दी ये मिट्टी की मूर्ति है ना, बहुत जल्दी विसर्जित हो जाती है, क्योंकि बहुत छोटी बनाती हूँ और आजकल तो बरसात का टाइम है तो वैसे भी बहुत ज़्यादा नमी है तो बहुत जल्दी जो मिट्टी है ना पानी पानी हो जाती है। इसके बाद एक आध घंटे बाद और या फिर शाम को भी ऐसा कर सकते हैं, इस जो जल को ना, ये देखिए बेलपत्र को तो मैं सिरने के लिए रख देती हूँ और ये जो जल है ना इसे पेड़ों में डाल देती हूँ। बहुत सारे लोगों ने इस बात को मुझसे पूछा था तो आप लोगों को मैंने दिखा दिया है। इस तरह से देखिए छोटे छोटे गमले हैं मेरे यहाँ, बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे तो नहीं है पर छोटे थोड़े आठ दस पेड़ पौधे <laughs> लगे लगा रखे हैं मैंने अपने ठाकुर जी के चरणों में फूल चढ़ाने के लिए। तो बस फूल के ही पेड़ है मेरे घर पर। तो देखिए ये है पेड़, गुलाब का फूल है और तीन चार पेड़ लगे हुए हैं ना, इन्हीं में डालती हूँ। तुलसी में नहीं डाला जाता, देखिए जल, इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखें, तुलसी में ना डालें। और भी कोई भी पेड़ रखे हो ना तो उनमें आप डाल सकते हैं, हो सके तो पीपल के पेड़ में डाल सकते हैं, बहुत अच्छा माना जाता है। पीपल का पेड़ बहुत अच्छा रहता है, शिव जी का चढ़ा हुआ जल। चलिए मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री राधे। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। राधे राधे।